हेलो दोस्तों, welcome to our channel AJ medicines. मेरा नाम है अजीत और आज मैं आप लोगों के सामने एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज का हमारा टॉपिक होने वाला है scalpe plus shampoo. Scalpe plus shampoo के मैं आपको यूज़, बेनिफिट, साइड इफेक्ट सब कुछ बताऊंगा। आप बने रहिए इस चैनल पे। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब, वीडियो कर लो लाइक, क्योंकि दोस्तों मैं हमेशा मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी इस चैनल पे लेके आता हूँ। तो बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर दें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो वो आप तक नोटिफिकेशन के थ्रू जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। Scalpe plus shampoo एक anti dandruff shampoo है, जिसका इस्तेमाल मुख्य रूप से फंगल इन्फेक्शन व डैंड्रफ की प्रॉब्लम, साथ साथ सिर में खुजली होने पर इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा मैं आगे आपको बताऊंगा इसे यूज़ करने का सही तरीका। उससे पहले मैं आपको दिखाता हूं इसकी पैकेजिंग। आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे scalpe plus shampoo, ये 75 ml की पैकिंग में आता है और इसका प्राइस होता है लगभग 260 रुपये, यानी 260 रुपीज़ ओनली। कंपनी इसे बनाती है ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल्स और इसमें कॉम्पोजिशन होता है केटाकोनाजोल 1% और जिंक। आइए दोस्तों अब जानते हैं इसे यूज़ करने का सही तरीका। दोस्तों नहाने से पहले आपको सर को गीला करना है। बालों को गीला करने के बाद shampoo को लेना है, उतना shampoo लेना है जितने बालों में लग जाए, और लगा के उसे झाग करके छोड़ देना है कम से कम 10 मिनट, आंखों से बचा के, ताकि आंखों में ना जाए, क्योंकि आंखों में जाने से थोड़ा नुकसान पहुंच सकता है आंखों को। इस तरीके से आपको इसे अप्लाई करना है, फिर इसे वॉश करके नहा लेना है। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि जो भी प्रोडक्ट हम यूज़ करना चाहते हैं उसके साइड इफ़ेक्ट हमें मालूम होने चाहिए, साथ साथ उसकी पूरी जानकारी भी होनी चाहिए। और अगर आपका कोई सवाल हो मुझसे तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हो। चाहो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हो। इंस्टाग्राम आईडी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आइए जानते हैं अब इसके फ़ायदे। दोस्तों किसी के सर में बहुत ज़्यादा डैंड्रफ हो, बालों में इतना डैंड्रफ होता है कि वो कंघी करने पे बहुत ज़्यादा गिरता है, तो अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम है तो आप इसका इस्तेमाल करिए, आपकी ये डैंड्रफ की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। या फिर किसी के सर में हमेशा खुजली होती रहती है तो उनकी खुजली भी ये ख़त्म हो जाएगी। साथ साथ मैं आपको बता दूं, किसी को फंगल इन्फेक्शन हो, सिर में पपड़ी बनती हो, तो वो भी इससे ठीक हो जाता है। और या फिर किसी के डैंड्रफ की वजह से बाल झड़ते हो तो उसको ये धीरे धीरे कंट्रोल कर लेता है। दोस्तों अगर किसी के बहुत ज़्यादा बाल झड़ रहे हो और वो बहुत परेशान हो, या फिर आधा उनके बाल झड़ चुके हों, बिल्कुल scalpe दिखने लगी हो, तो उस कंडीशन में अगर आप मिंटॉप 5% सॉल्यूशन का इस्तेमाल करते हैं तो आपके बालों की ग्रोथ फिर से होने लगेगी। और साथ साथ मैं आपको बता दूं, जिनके बाल झड़ रहे हैं वो कंट्रोल हो जाएंगे। अगर आपने मिंटॉप 5% सॉल्यूशन की वीडियो नहीं देखी है तो आप वीडियो ख़त्म होने के बाद एंड स्क्रीन पे चले जाइएगा, वहाँ पे आपको वो वीडियो मिल जाएगी। चलिए दोस्तों मैं बताता हूँ इससे होने वाले कुछ साइड इफ़ेक्ट।
दोस्तों, shampoo यूज़ करने के बाद अगर आपको आंखों में जलन होने लगे तो समझ लीजिए आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर आपके scalpe रेड होने लगे तो भी आप समझ सकते हो कि आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर सिर में जलन होने लगे तो भी आप समझ सकते हो कि आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर आपके बाल बहुत ज़्यादा टूटने लगे तो भी आप समझ सकते हो कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है, या फिर आपको उल्टी सा मन या फिर सिर में दर्द होने लगे तो भी आप समझ सकते हो कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, कोई भी दवाई यूज़ करने से पहले आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। डॉक्टर की सलाह के बिना कोई भी दवाई यूज़ ना करें। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Good bye.